आदाब मेरे प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। उर्दू में आज का उन्वान है गिनती हिंसों और लफ्ज़ों में। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले एक। प्यारे बच्चों, एक को हम सीखेंगे कैसे लफ्ज़ हम लिखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लिखा हुआ है। आपने देखना है इसमें कौन कौन से हरफ है। अलिफ जमा ये जमा कीफ। अलिफ पूरा लिखना है चूंकि अलिफ की आधी शक्ल नहीं है। उसके बाद ये की आधी शक्ल और कीफ को एक साथ। अलिफ जमा ये जमा कीफ एक। एक माने वन। जैसे कि अल्लाह एक है, अल्लाह इज़ वन। यहाँ पे आप देख लीजिए ये है दो। दो को हम कैसे लफ्ज़ों में लिखेंगे? दाल जमा वाव, दाल जमा वाव दो। चूंकि दाल और वाव की आधी शक्ल नहीं होती तो हम इनको पूरा पूरा लिखेंगे एक साथ। दाल वाव दो, दो माने टू। जैसे कि दो हाथ। प्यारे बच्चों, हम सब के पास दो हाथ है, टू हैंड्स। यहाँ पे आप देखिए प्यारे बच्चों, आपने इस तरीके से गिनती जो हमने आज सीखी हिंसों और लफ्ज़ों में एक और दो, वो आपने अपनी नोटबुक पे मश्क करनी है इसी तरीके से जैसा कि काम दिया गया है। एक दो। मुझे उम्मीद है कि आपको आज का सबक समझ आया होगा। शुक्रिया।